नमस्कार, मैं अधिवक्ता Umesh Suman आज आपके मध्य उपस्थित हुआ हूँ और आज मेरी उपस्थिति का कारण है कि Bombay High court के बेंच नागपुर के द्वारा ऑर्डर पास किया गया, ऑर्डर को प्रकाशित किया गया और उसके बाद उस ऑर्डर को सर्वोच्च न्यायालय में चैलेंज किया गया और ये जो ऑर्डर को चैलेंज किया गया, इस ऑर्डर को इसलिए चैलेंज किया गया क्योंकि इसे बार एसोसिएशन के द्वारा इस ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट के लिए भेजा गया। और इसमें, इस ऑर्डर में क्या होता है कि देश की जो सर्वोच्च न्यायालय है, न्यायालय ने Bombay High court के एक विवादित फैसले पर रोक लगा दी। Bombay High court ने फैसला दिया था, कपड़े के ऊपर से ब्रेस्ट छूना यौन हम, यौन मामला नहीं है। हाई कोर्ट ने कहा कि Skin to skin touch नहीं है तो अपराध POCSO Act के दायरे में नहीं आता। ये कुछ टिप्पणियाँ सर्वोच्च न्यायालयों के द्वारा दी गई और न्यायमूर्ति पूजा के द्वारा नागपुर के एक बेंच के अधिकृत अपने एक फैसले को प्रकाशित किया गया। जिस फैसले को उन्होंने प्रकाशित किया, उन्होंने कहा कि Skin to skin touch होना को आप एक POCSO Act के तहत इस मामले को आप दायर नहीं कर सकते और इस मामले को यदि आप POCSO Act के तहत दायरे में लाना चाहेंगे तो आपको यौन शोषण करना या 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 बालिका के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी को करना तभी POCSO Act के तहत मामला दर्ज हो सकता है। यदि आप कहेंगे कि Skin to skin touch या किसी व्यक्ति के द्वारा किसी नाबालिग लड़की को उसके ब्रेस्ट को छूना को आप ये नहीं बोल सकते कि उसके साथ कोई कृत्य हुआ है POCSO Act के तहत, पर लेकिन जो ये मामला दायर होता है इसमें ये तीन सौ चुरंजा के तहत सेक्सुअल असॉल्ट के तहत आईपीसी की धारा को प्रकाशित करता है और उसके तहत हमलावर को या अक्यूज को दोषी बनाया जा सकता है और उसको, उसके तहत उसके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है और कार्रवाई करने के उपरांत उसमें क्या फैसला आता है ये तो कोर्ट ही बता पाएगा। और जो ये फैसला आया Bombay High court का, इसमें क्या लिखा गया, इसमें जो ये प्रकाशित किया गया, ये प्रकाशित किया गया सुप्रीम कोर्ट के जज के द्वारा, पूजा के द्वारा। उन्होंने इसमें कहा कि Bombay High court ने कहा, ये एक नागपुर का बेंच था, कहा कि एक नाबालिग के साथ हुए इस अपराध के मुकदमे की सुनवाई में कहा कि बच्ची को निवस्त्र किया, उसके ब्रेस्ट को छूना यौन हमला, सेक्सुअल असॉल्ट नहीं कहा जा सकता। कोर्ट ने कहा कि इस तरह की हरकत पॉक्सो के तहत यौन मामले के रूप में प्रकाशित नहीं की जा सकती। हाई कोर्ट की बेंच, नागपुर की की एक बेंच ने, जिसकी न्यायमूर्ति थी पुष्पा गनेडीवाला ने ये फैसला 19 जनवरी को प्रकाशित किया और इसमें कहा कि हरकतों को यौन मामला माने जाने के लिए गंदी मंशा से त्वचा से त्वचा, Skin to skin संपर्क होना जरूरी है। और उसके तहत उन्होंने कहा कि फैसले में महज छूना भर यौन मामले की प्रकाशित नहीं आता। न्यायमूर्ति ने कहा कि सेशन कोर्ट के फैसले में संशोधन किया, जिसने 12 वर्ष की बालिका का यौन उत्पीड़न करने के लिए उनतालीस वर्षीय व्यक्ति को तीन वर्ष कारावास सजा सुनाएगी। और यौन का मामला होता है, यौन का मामला होने के उपरांत पूजा के द्वारा ये आदेश दिए जाते हैं और इस ऑर्डर को उन उनके द्वारा सुनाया जाता है। जब इन इस ऑर्डर को उनके द्वारा सुनाया जाता है तो उसके द्वारा बार एसोसिएशन बॉम्बे के द्वारा इसे सुप्रीम कोर्ट तक इस इस केस को पहुंचाया जाता है और उसके बाद जो इसमें एक विवादित प्रचलित होता है और उसके संदेश के तहत Skin to skin touch होना एक आपराधिक नहीं माना जा सकता है, उसे पॉक्सो के तहत नहीं माना जा सकता है। जो इसमें धारा लगती है वो लगती है तीन सौ तिरंजा चुरंजा आईपीसी। धन्यवाद।